km अहलो दोस्तों मैं यूटूब 京नल जो की की ये है परेंटेज्स से और ये जगर मैं मैंने के कोंचेक्ट कर रहा हrail जो मैंने कोंच्ट्न सिलेक्ट किये हूं ये इंडियन कोस्ट गार्ड और नेवी इमार और Air Force Y Group के लिए बहुत महत्पूर होने वाले हैं अगर आप इनको करते हैं अगर आप exam दियें तो आपको खुद समझ में आ जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं यह हमारा type first होगा तो आज के जो हमारा पहला question वो क्या कहरा देखे कहरा किसी संख्या का 20% 120 है उसी संख्या का 120% कितना होगा देखे मैं सवाल हूब भू भी पढ़ सकता हूँ लेकिन अगर सवाल को अपने language में समझेंगे अपने भासा में समझेंगे तो थोड़ा सवाल करने में easy आता है देखे कहे क्या रहा है जो 20% है वो 120 के बराबर है चलिए हम कर देते है 20% बराबर 120 कहे रहा है इसी संख्या के 120 किसके बराबर होगा तो 120 किसके बराबर होगा देखे ये 20 था और 20 से बढ़ कर 120 हो गया कितने गुना बढ़ा तो आप कहोगे भाई 6 गुना बढ़ा कितने गुणा बढ़ा तो 6 गुणा बढ़ा जब इधर 6 गुणा बढ़ेगा तो आपको पता है इधर भी 6 गुणा बढ़ेगा तो चलिए इधर से भी हम कर देते हैं 6 से गुणा अब 12 का गुणा 6 में करेंगे तो 12 चंग 72 और 1 जीरो यानि की 720 आ जाएगा किस option में 720 है तो option number D है इसका सही जवाब हो जाएगा अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप कापी पेन उठा कर बैठिए और जैसे जैसे हम कर रहे हैं आप भी करिए निश्ची तुरूप से समझ में आएगा चलिए अगला question जो कहता है देखिए सवाल के जो लेबल हो बहुत मस्त है उसकी tension आप मत कीजिएगा ठीक देखिए जो हमारा अगला सवाल कहता है कह रहा है 10,000 का 33 से 1.3% का 0.5% कितना होगा देखिए हम साल्व करने से पहले बता देए जो का होता है का सब्द है का सब्द का मतलब कि इसके जगए पर हम गुरा रखेंगे ठीक तो चलिए साल्व करते हैं देखिए 10,000 का रहे है का के जगे पर गुडा 33 शाही एक बटे 3 को हम क्या लिख सकते हैं देखिए 33 साही एक बटे 3 को हम क्या लिखेंगे जब 33 का गुड़ा तीन में करेंगे तो निन्यान बे आएगा निन्यान में एक और जोड़ेंगे तो सव आएगा तो इसको हम लिख सकते हैं सव बटे तीन लिख सकते हैं आप कोहोगे जी हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं चलिए यहाँ पर हम रखेंगे सव बटे 3 100 बटा 3 रखें अब गुड़े प्रतिसाथ है प्रतिसाथ हटेगा तो 100 से भाग देंगे चलिए 100 से भाग भी दे दिए फी का का मतलब गुड़ा लगाएंगे और 0.15 अब बटे 100 बटे 100 आएगा ना क्योंकि प्रतिसाथ हटेगा तो 100 आएगा बराबर एक समान लिए देखिए यह दसमलो लगा है इसके जगपर नीचे 2 0 और बढ़ा लिए तो आपको जी हाँ बढ़ा लें कोई दिक्कत नहीं है चलिए देखिए यहाँ पर 4 0 है और यहाँ पर भी 4 0 है कड जाएंगे आप कहोगे जी हाँ बिल्कुल कड जाएंगे देखिए यहाँ पर भी 2 0 है और नीचे भी 2 0 है चलिए इसको भी काट देते हैं कलर थोड़ा ठीक ठाक ले लें यह कट गया अब क्या क्या बच रहा है उपर बच रहा है 15 उपर बच रहा है 15 और नीचे बच तीन किसके बराबर एक्स के बराबर अब तीन से पंद्रा को काटेंगे तो आएगा पांच बराबर एक्स तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपसर नमबर ती यानि की पांच हो जाएगा सही जवाब आपसे नंबर सीज का हो जाएगा चलिए अगला सवाल जो हमारा है वो क्या कह रहा है थोड़ा स्पीड में करेंगे तो सारे सवाल जल्दी हो जाएगे कह रहा है 0.0 0 सुरी कह रहा है 0.0 0.0 हो जी नहीं रहा 0 0 0 1 किसके बराबर होगा यहां पर सारे आपसन पर्षेंड में है तो यहां से एक दसमलों हटेगा तो नीचे 3.0 आएंगे अब हमारा बन गया है एक बटे एक हजार अब सारे आपसन प्रतिशत में हैं तो प्रतिशत के लिए सवाल का गुड़ा कर दे अब इससे यह कटेगा तो नीचे बचेगा एक बटे 10 एक बटे 10 का मतलब होगा एक का भाग हम 10 में करेंगे जी हां एक का भाग अगर 10 का भाग अगर एक में करेंगे तो आएगा 0 दसमलो 1 जो कि आपसन नंबर B में दिया है इसका सही जवाब B हो जाएगा चलिए अगला सवाल जो हमारा कहता है देखें यहां पर थोड़ डबल डबल आ गए हैं कोई दिक्कत नहीं पहले नीचे बाला करते हैं देखें कर अब 45 के 45 के 5 बटे 9 के 36 परसेंट का 27 परसेंट कितना होगा देखें तो 45 ताव काके जगर पर हमने बताएं गुड़ लिखेंगे बटे 5 पांच बटे 9 गुडे 36 परसेंट थाटेंगा तो 100 का गुड़ और करेंगे गुडे 27 अफिर परसेंट थाटेंगा तो गुड़ गरेंगे किस के बराबर होगए मान लिए X के बराबर होगए देखिए यहां से यह दो जीरो कट गए और यहां नौ से काट दिये नचाओ को 36 चार बार में कट गया अब जब हम इसे काटेंगे यहां से काटेंगे तो यह आ जाएगा बीस पांस से काटेंगे यह जाएगा बीस और जब हम चार इसको काटेंगे चार से बीस को काटेंगे कलर चेंज करने तो ज्यादा समझ में आएगा देखिए जब चार को हम बीस से काटेंगे तो आएगा प इतना बचा पांस तेसको काटेंगे तो आएगा नाव का गुड़ा 27 में करेंगे तो आएगा नाव 7, 9, 36, 7, 9, 24, 46, छमक कीजिएगा जब हम करेंगे 27 का गुड़ा 9 में तो कितना आएगा तो 9, 7, 36 की 3 और हमारा जो 6 बच गया अच्छा है ना दून 18 और 18, 6, 24 यानि कि जो इसका सही जवाब हो जाएगा आपसे नमबर C, 243 आजाएगा इसका सही जवाब आपसे नमबर C हो जाएगा चलिए एक सवाल और था इसमें देखिए ये सवाल क्या कह रहा है इस बार कलर थोड़ा अलग ले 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 तो दीखेगा सवाल कह रहा है कि तीन दस अमलो च्छाय का तीन दस अमलो च्छाय किलो ग्राम कितने परस्चत है बहत्तर ग्राम का बहत्तर का कितने पर श्चन थे देखिएखिए तो बहत्तर र ग्राम में है ुस्कीलो ग्राम में है और ये ग्राम में है तो इसे भी हम ग्राम में बनाएंगे तो करेंगे 1000 से गुड़ा लेकिन एक दसमलो है तो आएगा नीचे 36 अब प्रतिस्यत बनाना है तो 100 का करेंगे यहाँ पर गुड़ा देखे जब ये 100 से ये 100 कटेगा साइद दिख नहीं रहा होगा ये 100 से ये 100 कटेगा और ये 36 से काटेंगे 72 तल तो कट जाएगा हमारा दो बार में तो इसका जो एंसर आएगा वो आजाएगा दो प्रतिस्यत यानि कि आपसन नमबर 20 का सही जवाब हो जाएगा चलिए अगला कोस्टन जो हमारा कहता है कह रहा है देखे साइद आपको दिखना रहा हो कह रहा है आपसन कि सवाल कह रहा है जब एक संख्या का 10 परशन घटाये जाता है तो उसका जो परिमाड है 30 आता है तो संख्या क्या थी कह रहा है संख्या 10 परशन घटा दिये तो बच गई 30 तो संख्या क्या थी देखेगा माल ये संख्या हमारी साव थी साव में 10% घटा आए तो कितनी बची तो आप कहोगे 90 बची और ये 90% जो दिया है ये दिया है 30 के बराबर हमारा जो 90% 30 के बराबर है तो 1% किसे बराबर होगा तो आप कहोगी जो एक परशंट होगा, वो होगा 3 बटे 9 के बराबर 3 बटे 9 का मतलब होता है, एक बटे 3 के बराबर तो हमारा 100% किसके बराबर होगा? तो चलिए 100 गुड़े, 1 बटे 3 के जब गुड़ा करेंगे तो आएगा 33 सही एक बटे 3 यानि कि आप्चन नमबर इसके भी जह हो करेक्ट हो जाएगा चलिए अगला सवाल जो हमारा कहता है देखिएगा ये दमदार सवाल है थोड़ा कोश्रगाड के लिए कहरा एक संख्या 75 पर्षंड में जब 75 जोड़ा जाता है तो प्राप्त संख्या परिमार उसी संख्या के बराबर हो जाती है तो संख्या का 40 पर्षंड ग्याद कीजिए देखिए सवाल कह रहा है कि संख्या के 75% में अगर 75% जोड़ दें तो हमें वो संख्या प्राप्त हो जाती है तो हमें 40% का मान ग्याद करना है मान लिया हमारे पास संख्या कितनी थी तो 100% थी 100% में 75% इधर आ गई और तो कितनी बची 25% अब कह रहा है कि 75% में अगर 75% में अगर 55% जोड़ दें तो हमें संख्या सव हो जाती है आप बताईए अगर हम पचातर में ये 25 परशन जोड़ेंगे तो भी 100 आएगा इसका मतलब ये है कि जो हमारा पचातर दिया है वो 25 परशन के बराबर है तो एक बराबर कितना होगा जब एक परशन बराबर होगा 25 का भाग 75 में देंगे तो आएगा 3 अब तो 100 परशन बराबर कितना होगा तो 100 परशन बराबर चालिस में देंगे तीन चौग बारा यानि की 120 इसका सही जवाब हो जाएगा आपसे नमबर सी इसका सही जवाब आपसे नमबर सी हो जाएगा चलिए देखेगा हमारा अगला सवाल कह रहा है कि अस्वनी अपनी आएगा 15% खर्च कर देता है यदि उसका खर्च 75 हो तो उसकी आए ग्यात किजी देखे कह रहा है जो उसकी आए है उसका 15% खर्च कर देता है माल लिया कि अस्वनी कमाता है कितना कमाता है तो सव रूपय कमाता है ठीक सव रूपय कमाता उसमें से खर्चा कर दिया पंदरा और बचा कितना लिया तो आप कहोगे पचासी बचा लिया ठीक जो पंदरा है पंदरा की एक्जैक्ट वैलू जो है वो है पचात्तर के बराबर किसके बराबर 75 के बराबर है तो एक बराबर कितना होगा आप कहोगे एक बराबर 5 होगा अगर एक बराबर 5 होगा तो अस्वानी की आई जो थी वो 100 उपाय थी तो 100 बराबर कितना होगा तो आप कहोगे अगर एक बराबर 5 तो 100 बराबर 500 तो इसकी आई जो होगी वो होगी 500 यानि कि आप्चन नमबर डी इसका सही हो जाएगा आप्चन नमबर डी चलिए देखेगा हमारा अगला सवाल जो कहता है कह रहा है यह सवाल ऐसे ही सवाल आएंगे आप टेंशन मत लीजिए कि लेबल आपको बहुत मस्त है कहने का मतलब ज 25 परशन चात्र असफल हुए मतलब फेल हो गये और केवल 450 चात्र सफल होते हैं तो परिच्छा में कुल कितने चात्र थे देखेगे माल लिए हमने परिच्छा में थे 100 परशन चात्र थे हाँ कितने फेल हुए तो फेल जो हुए वो हुए 25 परशन अगर 25 परशन फेल हुए तो आप बताईए पास कितने होंगे तो पास होंगे जो वो होंगे 75% होंगे आप को जी हाँ बिल्कुल होंगे जो कहे रहा है केवल कितने सफल हुए सफल का मतलब कितने पास हुए वो हुए 450 तो 75% बराबर दिया गया है 450 ठीक अब इसे हम काटेंगे अगर 15 से काटेंगे तो ये 5 बार में कटेगा अब 15 से काटेंगे तो ये 3 बार में कटेगा यानि कि 5 पर्षन बराबर 30 तो 1 इधर लिखते हैं अगर 5 पर्षन बराबर 3 है तो 1 पर्षन बराबर कितना होगा तो आपको होगे 1 पर्षन बराबर होगा 6 अगर 1 पर्षन बराबर 6 होता है तो 100% बराबर कितना होगा तो आप कहोगे 100% बराबर होगा 600 तो इसका जो सही जवाब आएगा वो आएगा आपसन नंबर भी यानि की 600 चलिए देखेगा अगला सवाल देखे हमारा आज के last सवाल होगा और सवाल कह रहा है एक परिच्छा एक परिच्छा में 33% चाथ उत्तीर होगे और 455 अनुत्तीर हो गए मतलब 35% पास होगे और 455% परसंट नहीं ये वैलू दी है 455 फेल हो गए तो परिच्छा में कुल कितने संख्या कुल कितने विद्यार्थी थे कुल कितने चाथ रहते ये पूछा जा रहा देखेगा मान लिया हमारे पास 100% थे हर बार हम 100 ही मानेंगे क्योंकि कोई चीज अपने आप में 100 होती है कितने फेल हो गए कितने उत्तीर होए उत्तीर मतलब पास होए तो वो हुए 35 अगर 35 पास होए तो फेल कितने हुए होँगे तो आप कहोगे हुए होँगे फेल 65 65 हुए होँगे और कह रहा है जो फेल हो कि संख्या है वो दी गई है 450 मतलब 65 बराबर दिया गया है 450 पाचास नहीं था 400 पाचापन है तो अब हमें ग्यांत करना है कि कुल कितने चात रहानी कि हैंंडेटार्ज्ट की वैलु निकाल laquelle देखिंगे 65 बराबर कितना दिया है तो चलिए काटेंगे त्यारा से काटेंगे क्या त्यारा से काटेंगे त्यारा 55 आएगा त्यारा ती 49 आएगा त्यारा पचे 25 आएगा आएगा अफ़ी 5 दिकाटेंगे तो आएगा साथ एक पर्षंट बराबर यानि कि चलिए इधर लिखते हैं यानि कि एक पर्षंट बराबर आएगा एक पर्षंट बराबर आजाएगा साथ अगर एक पर्षंट बराब 700 देखिए हम अपनी तरफ से मैंने पूरी कोशिस किये कि मैं आपको समझा सकूँ लेकिन अगर मैं आपको नहीं समझा पाया और आपके समझ में नहीं आया तो आपको मैं एक विकल पाउर देता हूँ आप मेरा वाट्सअप नमबर ले लिजिएगा नमबर क्या है वो है 8303 7 633 007 मैं इस पे अगर आप ये मेरा वाट्सप नमबर है अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप मैंसेश कर दीजिएगा मैं आपको इसका सलूशन जो है वो दे दूँगा मतलब वो ऐसे तो कराया डिटेल में है सारत कुछ अच्छे से कराया लेकिन फिर भी समझ में नही होगे कल और तब तक के लिए धन्यवाद चलिए